गाज़ा के कई कोनों में तबाही मचाने के बाद अब इस्राइली सेना राफा शेहर में घुस चुकी है इस्राइली फॉज का कहना है की राफा हमास की चार बटालियनों का गढ़ है जिन्हें जड़ से उखाडने के लिए राफा पर जमीनी हमला करना जायज है लेकिन एक तरफ जहां राफा के भीतर आईडियाफ का कहर शुरू हो गया है वहीं दूसरी तरफ राफा में इसराइल को रोकने के लिए लेबनान का हिजबुला और यमन का हूती बार बार आईडियाफ को अपने हमलों से दहला रही है और इसी कड़ी में लेबनान के हूती ने एलान कर दिया है कि उसने इसराइल पर हमले के चौथे चरण का आगास कर दिया है हूती का कहना है कि चौथे चरण में इसराइल के खिलाफ हमले दो हिस्सों में होंगे पहले में भूमद्य सागर में इसराइल के खिलाफ हमला किया जाएगा और दूसरे हिस्से में रफा में आईडियफ को रोकने के लिए अटेक किया जाएगा और इसके तहट जो भी जहाज इसराइल के कबजे वाले फिलिस्तीनी बंदरगाह की तरफ जाएगा वो हूती का वैद टार्गेट होगा इसको लेकर हूती के प्रवक्ता यायसारी का कहना है कि आने वाले दिनों में उन जहाजों के बारे में नई जानकारी सामने आएंगी जिन्होंने हूती द्वारा इसराइली कबजे वाले बंदरगाह की और जाने वाले जहाजों पर लगाई गई नाके बंदी को तोड़ द नहीं है बलकि वेवार में नहित एक रुख है जो पुष्टी करता है कि यमनी लोग फिलिस्तीन के लिए जीवन का बलेदान देने के लिए पूरी तरहा से तैयार हैं और यदि उन्हें रास्ता दिया जाए तो लाखों लोग गाजा की रक्षा के लिए जाएंगे हूती के प्रवक्ता यायसारी ने अपने बयान में अमेरिका को लेकर भी एक बहुत बड़ी बात कही है यायसारी का कहना है कि अगर अमेरिका यमन के खिलाफ जमीनी हमले की शुरुवात करता है तो यमन के लोगों ने खुद को जंग के लिए तैयार कर लिया है या यदि फिलिस्तीन के लिए उनके लिए रास्ता खोला जाता है तब भी हम युद के लिए तैयार है आपको बता दे कि हूती ने इस्राइल के खिलाफ और फिलिस्तीन के समर्थन में पांचवे और छटे चरण के लिए बड़े पैमाने पर तैयारी कर ली है हूदी का कहना है कि यमन ने ये साबिद कर दिया है कि हमारी रननीती रूप से एक अहम स्थिती है जैसा कि अब यमन, लाल सागर, अरब सागर और हिन्द महा सागर में प्रत्वी के अत्याचारीयों को अपमानित कर रहा है दुनिया एक ऐसी स्थिती में पहुँच चुकी है जहां पर किसी की भी अमेरिका के खिलाफ बोलने की हिम्मत नहीं है लेकिन यमन ने अमेरिका के युदुपोत और जहाजों को मिसाइलों और ड्रोन से निशाना बनाया है यमन ने अमेरिका की इज़त को मिट्टी में मिलाया है सारी के मुताबिक अब इसी वज़ा से अमेरिका एक ऐसी स्थिती में पहुँच गया है जहां पर वो अपने जहाजों की रक्षा नहीं कर सकता है और इस सब के बीच यमन अभी भी अमेरिकियों और इसराइलियों के खिलाफ युद की शुरुआत में है हूती का कहना है कि पूरी दुनिया ने गाजा को अकेला छोड़ दिया है लेकिन यमन अभी भी उनके साथ खड़ा हुआ है और ये जंग अभी यमन के लोगों का प्रतिने धित्व करती है बड़ी बात ये है कि लाल सागर में हूती के हमलों की वज़ा से पूरी दुनिया का माल ढुलाई कारोबार चर मरा गया है और आप शिपिंग कमपनिया केप अफ गूड होप के लंबे रास्ते से अपने जहाजों को भेज रही है जो ना सिर्फ महंगा है बलकि इसमें समय भी काफी खप रहा है